हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing very good and fine. So welcome back to our channel. This side Priyanka Khanna, your educator. तो स्टूडेंट, हमारी आनंद मनी की अनअकैडमी की टीम आपके लिए लगातार एक न्यू olympiad लेके आ रही है, जहां पे हमारे स्टूडेंट्स को ये पता चल रहा है अपनी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग कि वो कौन-कौन से olympiad के पेपर दे सकते हैं, इवन कौन-कौन से पेपर्स होते हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट से रिलेटेड पेपर होते हैं, आपको सब पता चल रहा है, ठीक है। सो, आज के सेशन में हम कवर करेंगे SOF का next olympiad which is ISSO, that is International Social Studies Olympiad, ठीक है। नाम से आपको बहुत चीजें समझ में आ रही होगी। तो आज हम इसमें कवर करेंगे कि ये क्या होता है, इसके एग्जाम की date, एग्जाम पैटर्न, syllabus, ठीक है, books, award, scholarship and some queries जो आपकी होती है, ठीक है स्टूडेंट। सो इस सेशन को स्टार्ट करने के पहले again I request you to all कि ध्यान से इस वीडियो को जरूर सुनिए, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आपको लगातार हमारे इस चैनल में न्यू olympiads के बारे में पता चलेगा, आपको ये पता चलेगा कि कितने टाइप्स ऑफ olympiads होते हैं जो आप जैसे बच्चे, आप बच्चे बहुत अनअवेयर होते हो कि हम कौन-कौन से पेपर दे सकते हैं, ठीक है। सो सेशन को स्टार्ट करते हैं student. Next is what is SOF ISSO, that is ये आपको जो इंट्रोड्यूस हुआ फर्स्ट टाइम इन 2021 में ही। It is being held for the student for class 3 to 10। Third class से 10th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए ये olympiad का पेपर होता है, जहां पे अगेन क्लासेस की अगर हम बात करें तो कौन से क्लासेस के बच्चे दे सकते हैं, 3 से लेके 10 तक के स्टूडेंट इसे दे सकते हैं, थर्ड क्लास से 10 तक के। टाइमिंग अगेन बच्चों यहाँ पे इसका है 1 आवर का पेपर होता है, इसका एक सिंगल लेवल का ये एग्जाम होता है। प्राइजेस में आपको बहुत चीज़ें मिलती हैं, सर्टिफिकेट हो गए, scholarships हो गई, मेडल्स हो गए, बहुत चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती हैं। आप भी अगर साल में एक बार इस, इस एग्जाम को दे सकते हो। साथ ही साथ अगर आप SOF के किसी और एग्जाम को भी देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं इसके साथ साथ, ठीक है, अकॉर्डिंग टू कि आप किसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आते हैं। क्लियर स्टूडेंट? सो अगर हम बात करते हैं रिजल्ट की, तो एग्जाम के 8 वीक्स बाद इसके रिजल्ट आते हैं। मीडियम की अगर हम बात करें तो ये इंग्लिश मीडियम में ही पेपर इसका होता है। syllabus की बात करें तो CBSE या किसी भी और भी स्टेट बोर्ड्स के जो भी एग्जाम्स होते हैं उनको सबको मद्देनजर रखते हुए इस पेपर को बनाया जाता है, ठीक है। रही बात एलिजिबिलिटी की, तो कोई मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के जरूरी नहीं होते इसके लिए। रही बात अगर फीस की बात करें तो 125 रुपीज़ इसकी फीस होती है, ठीक है, प्लस 25 रुपीज़ स्कूल के कुछ चार्जेस होते हैं एंड रजिस्ट्रेशन स्कूल से ही आपके स्टूडेंट्स होते हैं, आप स्कूल के जरिए ही इस एग्जाम में रजिस्टर्ड कर सकते हैं, ठीक है।
सो नेक्स्ट अगर आप बात करें कि इस एग्जाम का एम क्या है, ये एग्जाम क्यों किए जाते हैं, क्यों होते हैं, तो इसका गोल ये है कि to encourage the students to become more interested in social human behaviour, the environment, the history and the political science. Means जो human behaviour, social human behaviour के बारे में आपके इंटरेस्ट को बनाए रखना, ठीक है, आपको इंकरेज करना, जानना इस चीज़ों के लिए, ठीक, हिस्ट्री के बारे में, पॉलिटिकल साइंस के बारे में, जो एनवायरनमेंट में सारी चीज़ें हो रही है इसके बारे में जानने के लिए आपको इंकरेज करना, इसका ये एक बहुत बड़ा उद्देश्य है। आप जो कुछ भी अपने स्कूल की स्टडीज़ करते हो, क्लास की स्टडीज़ करते हो, उसमें आप जो भी syllabus पढ़ते हो उसको और भी ज़्यादा एक हाई लेवल पे पढ़ना, उसे इतने अच्छे लेवल पे अंडरस्टैंड करना, ये इसका मेन उद्देश्य होता है, ठीक है। रही बात अगर हम इसके एग्जाम की date की बात करते हैं स्टूडेंट, तो इसके एग्जाम डेट्स में अगर देखिए तो टू डेट्स इसके निकाले जाते हैं। एक date है जो 22 दिसंबर 2022 को एग्जाम होगा एंड date 2 is a 24 जनवरी 2023। मीन्स दो डेट्स होती हैं जिसमें से स्कूल किसी एक date को ऑप्ट करता है और उसी date में आपको एग्जाम देना होता है, ठीक है। दो date आपके कन्वीनियंस के लिए दिया जाता है कि अगर स्कूल एक date को ऑप्ट ना कर पाए तो दूसरे date को ऑप्ट कर सकता है और जिसको भी ऑप्ट करेगा उसी में उसको एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है। तो नोट अगर इसकी बात करें तो सेकेंड लेवल के जो एग्जाम्स होते हैं, मीन्स जिसमें दो लेवल्स के जो एग्जाम्स होते हैं वो होते हैं आईईओ का, वो होता है आपका एनएसओ का और एक होता है IMO के पेपर्स होते हैं SOF के, ठीक है। रही बात अगर सिंगल लेवल पेपर की तो वो होते हैं आपके ISSO, ठीक है, IGKO, ICO और NCO, जिसके बारे में हमने सबके बारे में आपको वीडियो में बताया है कि ये कौन-कौन से पेपर्स होते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो कुछ एग्जाम सिंगल लेवल होते हैं, कुछ एग्जाम टू लेवल के पेपर्स होते हैं। अब हम बात करते हैं इसके एग्जाम पैटर्न की, तो SOF ISSO एक सिंगल लेवल का एग्जाम है, ये बात आपको क्लियर हो गई है। जहां पे स्टूडेंट ये एक ऑब्जेक्टिव पेपर्स आते हैं और वो 60 मिनट का पेपर होता है, दैट इज 1 आवर का पेपर होता है। जहां क्लास थर्ड और क्लास फोर्थ के स्टूडेंट के एग्जाम में केवल 35 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होते हैं एंड क्लास फिफ्थ से लेके क्लास 10 तक के स्टूडेंट्स में 50 ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। क्लासेस कम है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम है, क्लासेस बढ़ गई तो आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी बढ़ गए, बट जो पैटर्न है वो आपको ऑब्जेक्टिव टाइप का ही क्वेश्चन आता है, ठीक है। रही बात अगर हम पेपर पैटर्न की बात करते हैं तो ये क्लास वाइज सेक्शंस जो होते हैं, क्लास 3 से क्लास फिफ्थ तक के बच्चों में 2 सेक्शंस हैं, दैट इज एक है section 1 social studies and section 2 is a achiever section होता है। और क्लास 6 टू क्लास 8 के बच्चों में 4 सेक्शंस हैं, that is history first section में, सेकंड में आपका ज्योग्राफी, थर्ड में social and the political life and fourth is a achiever section आता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो थर्ड टू फिफ्थ क्लास के स्टूडेंट में 2 सेक्शन, सिक्स टू एट के स्टूडेंट पे चार सेक्शन, जहाँ पे history, geography, social, political life और अचीवर सेक्शन आते हैं, ठीक है। रही बात अगर हम क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ के बच्चों की बात करें तो यहाँ पे फाइव सेक्शंस होते हैं, जहाँ पे history, geography, political science, economics and achiever section से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्लियर स्टूडेंट? तो अगर आप देखो सिक्स टू एट चार section, three to five two section और क्लास बढ़ गई, सेक्शंस बढ़ गए क्योंकि आपके उसमें सब्जेक्ट्स भी ऐड होते हैं। क्लास नाइन्थ एंड टेंथ में फाइव सेक्शंस होते हैं, जहाँ पे अचीवर सेक्शन हर एक में हाई थिंकिंग ऑर्डर के क्वेश्चंस माने जाते हैं या पूछे जाते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे pattern of question and marking scheme की बात करते हैं तो क्लास थर्ड एंड फोर्थ के जो स्टूडेंट हैं, ठीक है, जिनमें आपके, जिसमें बच्चों आपके दो सेक्शंस जो ये पूछे जा रहे हैं उसमें सोशल स्टडीज के टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं थर्टी। ध्यान से आप देखिएगा, सोशल स्टडीज के टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं थर्टी, ठीक है। हर एक क्वेश्चन होता है स्टूडेंट वन मार्क्स का, तो टोटल आप काउंट करोगे तो ये हो जाएगा थर्टी मार्क्स का, ठीक है। सेक्शन टू स्टूडेंट होता है आपका अचीवर सेक्शन, जिसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं फाइव एंड हर एक क्वेश्चन होता है टू मार्क्स का और टोटल ये हो गया आपका टेन मार्क्स का। जी हाँ। फिर अगर आप ग्रैंड टोटल करोगे तो thirty five number of questions total होते हैं, जहां पे आपके टोटल मार्क्स होते हैं इसके कितने फोर्टी और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हो गए thirty five, means thirty five total question और उसके टोटल मार्क्स हो गए आपके चालीस, केवल थर्ड एंड फोर्थ स्टूडेंट के क्लास के लिए, ठीक है। रही बात अगर हम फिफ्थ क्लास के बच्चे की बात करते हैं तो उसमें भी दो सेक्शंस होते हैं, सोशल स्टडीज और अचीवर सेक्शन, जहाँ पे सोशल स्टडीज में नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ के 45 हो जाते हैं और हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है, तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस हो गए आपके 45। अचीवर सेक्शन में होते हैं आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन फाइव, हर एक क्वेश्चन होता है थ्री मार्क्स का और टोटल नंबर ऑफ जो मार्क्स हो गए इसके वो हो गए फिफ्टीन। तो 45 मार्क्स हो गए आपके सोशल स्टडीज के, अचीवर सेक्शन के टोटल मार्क्स हो गए 15 और आप काउंट करोगे तो ये हो गया टोटल मार्क्स आपका 60 और नंबर ऑफ क्वेश्चंस हो गए आपके 50। तो टोटल 50 क्वेश्चन और जो कि कितने मार्क्स के हो गए 60 मार्क्स के, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट अगर आप बात करोगे सिक्स टू एट्थ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए तो उनमें होते हैं ये चार सेक्शन। हिस्ट्री, हिस्ट्री में आते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस स्टूडेंट कितने ट्वेंटी, ठीक है, और हर क्वेश्चन होता है वन मार्क्स का, तो टोटल मार्क्स हो गया स्टूडेंट ये आपका ट्वेंटी। क्लियर। ज्योग्राफी की बात करें तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं फिफ्टीन, हर एक क्वेश्चन होता है एक मार्क्स का और टोटल नंबर ऑफ मार्क्स इसके कितने हो गए फिफ्टीन।
Social and political life में नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं 10, हर एक क्वेश्चन आएगा एक मार्क्स का और ये हो गया आपका 10 मार्क्स का, ठीक है। अचीवर सेक्शन में स्टूडेंट आते हैं 5 क्वेश्चन और वो 5 क्वेश्चन होते हैं 3 मार्क्स के और टोटल हो गए ये 15। तो अगर आप ग्रैंड टोटल निकालोगे तो 50 क्वेश्चन और कितने मार्क्स के हो गए, 60 मार्क्स के आपके ये टोटल हो गए सिक्स टू एट्थ स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो history, geography, social, political life और achiever section, number of questions आप देख सकते हो 20, 15, 10 और 5 कितने मार्क्स के होते हैं और टोटल मार्क्स कितने हैं। तो आपको किस हिसाब से पढ़ाई करनी है ये आप बहुत ध्यान से देख सकते हो, ठीक है। नाइन्थ एंड टेंथ स्टूडेंट के लिए हिस्ट्री के क्वेश्चंस आते हैं 15, हर एक क्वेश्चन होता है एक मार्क्स का, टोटल हो गया 15। तो हिस्ट्री के 15 क्वेश्चन आपके आ रहे हैं 15 मार्क्स के। ज्योग्राफी के स्टूडेंट आ रहे हैं 10 क्वेश्चन जो कि आपके 10 मार्क्स के, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का। पॉलिटिकल साइंस के 10 क्वेश्चन अगेन जो कि 10 मार्क्स का। इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन 10 क्वेश्चंस होते हैं जो कि अगेन आपके 10 मार्क्स के, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का। अचीवर सेक्शन के 5 क्वेश्चन जो कि होंगे आपके 3 मार्क्स के और टोटल हो गया आपका 15 मार्क्स। तो आप इसमें भी देखोगे तो 50 और इसमें हो गया कितना आपका 60 टोटल मार्क्स इसके होते हैं, ठीक है बच्चों। तो वहां पे हिस्ट्री के आ रहे थे 20 और यहाँ पे हिस्ट्री के आ रहे कितने 15। टोटल आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं 50 और टोटल मार्क्स यहाँ पे भी कितने हैं 60, ठीक है। तो किस हिसाब से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं इस चीज को आप ध्यान से देखिए और पेपर को जरूर एक बार देने का ट्राई करिए, ठीक है। अब आता है syllabus for class 3, because 3 से 10 तक के बच्चों के लिए पेपर है। तो थर्ड क्लास के स्टूडेंट्स में कैसे syllabus क्या आता है, तो सेक्शन 1 में आपके बेसिक नीड, फेस्टिवल सेलिब्रेशन जो आपके syllabus में होता है वही क्वेश्चंस आपके, वही आपके सब्जेक्ट्स की चीजें पूछी जाती हैं, ठीक है। तो पीपल हु हेल्प अस, ये सारा आपका सेक्शन 1 का पार्ट है। सेक्शन 2 में एक हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन होते हैं जो syllabus आपका सेक्शन 1 के अकॉर्डिंग ही होता है, बस उसमें हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। Syllabus फॉर क्लास फोर्थ की बात करें तो सेक्शन 1 में our country, India, resource and climate, ठीक है, our history, earth, environment, transport and communication, ये सारी चीजें सेक्शन 2 में हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन आप देख सकते हो अपने अपने syllabus को। जो स्टूडेंट जिस क्लास के बच्चे हैं जो देख रहे हैं आप उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, अदरवाइज हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको syllabus आपका मिल जाएगा, ठीक है। Syllabus फॉर क्लास फिफ्थ की बात करें तो सेक्शन 1 में आवर अर्थ, आवर एनवायरनमेंट, ठीक है, वेदर, क्लाइमेट, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, ये सारी चीजें सेक्शन 2 में हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस आते हैं जिसका syllabus सेक्शन 1 के अकॉर्डिंग होता है, ठीक है। Syllabus फॉर क्लास फिफ्थ के बाद syllabus for class six section one में आपकी क्या आता है, the first cities and the Vedic age, history, जिसमें studying the past, early kingdom and new idea, first empire about ये जो भी आपके syllabus में है। सेक्शन टू में आपका geography, planet earth, major domain, ये सारी चीजें पूछी जाती है। सेक्शन थ्री में सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ के बारे में एंड सेक्शन फोर में हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन होता है, जिसका syllabus सेक्शन वन से भी, सेक्शन टू से भी, सेक्शन थ्री से भी कवर कराया जाता है। ठीक है, syllabus for class seven history के सेक्शन वन आता है, जहां पे आपको मिडवल इंडियन हिस्ट्री के बारे में पूछा जाता है, न्यू किंग्स एंड किंगडम के बारे में, Bhakti movement and so on. Section two में ज्योग्राफी आता है, जहाँ पे अर्थ और environment, air, water, natural vegetation, wild life, human environment and so on. ठीक है, सेक्शन थ्री में सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ, जहाँ पे market around us, democracy and equality. Section four में हाई ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन, जहाँ का syllabus as per section one and two and three से आता है। क्लियर? सेक्शन आप syllabus फॉर क्लास एट की बात करें, first section history, modern India source and significance, ठीक है, freedom struggle in India, India after independence, इन सबसे जो भी आपके syllabus में उससे क्वेश्चंस आते हैं। Section two geography, land, soil, water, agriculture and industries, इन सबसे निकाल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सेक्शन थ्री में सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ, जहां पे आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पूछा जाता है, सोशल जस्टिस, ये सब चीजें आती हैं। सेक्शन फोर में हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन। ठीक है, अपना अपना प्लीज आप syllabus देखते चलिए, जिस क्लास के स्टूडेंट आप देख रहे हो उसका स्क्रीनशॉट लेते चलिए, अदरवाइज आपको सारा syllabus का डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Syllabus for class nine section one history, ठीक है, French revolution and so on. Section two में ज्योग्राफी, जहाँ पे Indian physical feature and climate के बारे में पूछा जाता है एंड सो ऑन। सेक्शन थ्री में पॉलिटिकल साइंस, जहाँ पे election and working of institution. Section four में इकोनॉमिक्स के बारे में, सेक्शन फाइव में हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस के बारे में। ठीक है, now syllabus for class ten history, पहला आपका सेक्शन जहाँ पे ग्लोबलाइजेशन, ठीक है, print culture, modern world. Section two में ज्योग्राफी आपकी आती है, ठीक है, सेक्शन थ्री में पॉलिटिकल साइंस पूछी जाती है, सेक्शन फोर में इकोनॉमिक्स आती है और सेक्शन फाइव में आपका हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसका syllabus one two three and four section से निकाला जाता है। ठीक है, सो अगर हम बात करते हैं स्टूडेंट books की, पीछे तो आपने syllabus देख लिया अपना, जो कि इंपॉर्टेंट होता है कि क्या क्या चीज़ें आती हैं। हाई ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन आपके ऊपर सारे सेक्शन से लिए जाते हैं। रही बात अगर हम books की बात करते हैं स्टूडेंट, तो books में आपको एनसीईआरटी बुक तो लेना ही है, उसको तो आपको पढ़ना ही है, साथ ही साथ जो भी आपके और रेफरेंसेस बुक हो उनको भी आपको देखना है। एमटीजी क्लास वाइज वर्क books होती हैं थ्री से टेंथ क्लास के, उसको भी आप रेफर की जाती है कि देख सकते हैं, ई क्विज होता है। ठीक है, सो आप जो भी अपने syllabus में पढ़ रहे हो उसी को थोड़ा सा और डिटेल पढ़ाई करके इन एग्जाम्स को बहुत आराम से आप दे सकते हैं। ठीक, रही बात awards की, तो international zonal class topper award दिए जाते हैं विनर्स को फ्रॉम थर्ड से लेके क्लास टेन तक के। हर एक विनर को एक अवार्ड ही मिलता है, ठीक है। अब बात करते हैं एट द इंटरनेशनल लेवल पे awards एंड स्कॉलरशिप की। तो फर्स्ट रैंक वाले बच्चे को फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलते हैं, गोल्ड मेडल मिलता है, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस का सर्टिफिकेट मिलता है, मेडल ऑफ डिस्टिंक्शन मिलता है, सर्टिफिकेट ऑफ डिस्टिंक्शन मिलता है अगर आपकी फर्स्ट रैंक आती है इंटरनेशनल लेवल पे, ठीक है। सेकेंड रैंक के स्टूडेंट को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मिलता है, सिल्वर मेडल मिलता है, सर्टिफिकेट मिलता है, बाकी चीज़ें सारी सेम है। आपके बस जो कैश प्राइस है वो फिफ्टी थाउजेंड से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मिलता है, ठीक है। बाकी गोल्ड मेडल से silver medal, certificate of outstanding performance, medal of distinction and certificate of distinction भी मिलता है, ठीक है। थर्ड रैंक वाले स्टूडेंट को ten thousand rupees bronze medal मिलता है, बाकी चीजें आप देख ही लीजिए, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस का certificate, medal of distinction and certificate of distinction भी मिलता है, ठीक है। सो, अगर हम बात करते हैं एट द जोनल लेवल की, तो रैंक क्या आएगी उसके हिसाब से आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। अगर आपकी फर्स्ट रैंक आती है तो फाइव थाउजेंड, ठीक है, zonal gold medal, certificate of zonal excellence, medal of distinction and certificate of distinction. अगर सेकेंड रैंक आती है तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड मिलता है और सिल्वर मेडल, बाकी चीजें स्टूडेंट सेम है। थर्ड रैंक वाले को वन थाउजेंड ब्रॉन्ज मेडल मिलता है, बाकी जोनल एक्सीलेंस का certificate, medal of distinction and certificate of distinction भी मिलता है। फोर्थ टू टेंथ रैंक वाले को गिफ्ट मिलते हैं वर्थ रुपीज फाइव हंड्रेड हर एक को, certificate of zonal excellence, medal of distinction and certificate of distinction. Eleven से ट्वेंटी फिफ्थ रैंक को certificate of zonal excellence, medal of distinction and certificate of distinction मिलता है, ठीक है। रैंक ट्वेंटी सिक्स प्लस को पार्टिसिपेशन का सर्टिफिकेट मिलता है, हर एक को मिलता है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक वाले को आप प्राइसेस देख रहे हो, ठीक है। फोर्थ वाले को गिफ्ट मिलेगा, इलेवन से ट्वेंटी फिफ्थ को सर्टिफिकेट और बाकी medal of distinction, certificate of distinction मिलेंगे, और ट्वेंटी सिक्स प्लस रैंक वालों को सबको पार्टिसिपेशन का सर्टिफिकेट मिलता है, ठीक है। तो कुछ ना कुछ आपको मिलेगा, वो बात अलग है, साथ ही साथ आपकी नॉलेज कितनी इन्हांस होंगी ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब बच्चों स्कूल लेवल पे अगर बात करें तो आपको स्कूल टॉपर, जो क्लास टॉपर होते हैं उनको मेडल्स मिलते हैं। हर एक पार्टिसिपेटिंग स्टूडेंट को स्टूडेंट परफॉर्मेंस रिपोर्ट कार्ड मिलता है, ठीक है। हर एक स्टूडेंट को पार्टिसिपेशन का सर्टिफिकेट मिलता है। टॉप 25 रैंक होल्डर हर एक class in each olympiad exam से अवार्ड किए जाते हैं medal of distinction. Clear? Now this is very important कि स्टूडेंट परफॉर्मेंस रिपोर्ट क्या होती है, जो आप देख रहे हो पहले भी कई और SOF के पेपर्स में मिला है, जहां पे हर एक पार्टिसिपेटिंग स्टूडेंट को ये मिलने का मेन उद्देश्य क्या होता है, बिकॉज जिससे स्टूडेंट के आंसर को एनालाइज किया जा सके, आप अपने आंसर को एनालाइज कर पाते हो, ठीक है। ये पांच सेक्शंस में डिवाइडेड होते हैं, जहां पे सेक्शन ए होता है स्टूडेंट के मार्क्स को स्टूडेंट मार्क्स प्रोवाइड किया जाता है और जो भी उसने रैंक अचीव करी है स्कूल लेवल पे, सिटी लेवल पे, जोनल लेवल पे, रीजनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे, जो भी आपने रैंक अचीव करी है वो सब आपको पता चलता है, ठीक है। Section B provide a past year wise analysis of the student, ये पता चलता है आपको सेक्शन बी में। सेक्शन सी में provide a percentage score analysis of the student, साथ ही साथ with the comparison at the class, city, zone and the international level, आपके परसेंटेज स्कोर को भी एनालाइज किया जाता है। सेक्शन डी में provide a comparison of the average marks analysis, देखिए परसेंटेज वाइज पता चलता है, एवरेज मार्क्स आपके पता चलते हैं, एनालाइज किए जाते हैं। और सेक्शन ई में आपको टॉपिक वाइज परफॉर्मेंस ये पता चलता है कि आपने हर एक टॉपिक वाइज ही परफॉर्म कैसा किया है। तो इस रिपोर्ट कार्ड के जरिए ओवरऑल आपको ये पता चलता है कि आपका किस टॉपिक में अच्छा काम आपने किया है, किसमें आपने अच्छे से पढ़ के गए हो, आपका स्ट्रॉन्ग पार्ट क्या, आपका वीक पार्ट क्या, आपको सारी चीजें पता चलती है, ठीक है। सो, ये तो बात अलग है कि आप क्या रैंक लाते हो, ये बात अलग है कि आप क्या अवार्ड पाते हो, बट एटलीस्ट आपको अपनी लैक भी पता चलती है, अपने अच्छे पॉइंट्स भी आपको इस रिपोर्ट कार्ड के जरिए पता चलते हैं, ठीक है। सो, इसलिए ये जो olympiads के पेपर होते हैं, आपको ये कंपटीशन एग्जाम बहुत छोटी एज से देना स्टार्ट कर देना चाहिए एक्चुअली में, ठीक है। फिर बात आती है, स्टूडेंट कहते हैं इंटरेस्टेड तो हैं but school has not receive any information regarding this. तो आपको क्या करना है, name, email ID, complete address of your school along with the name and the contact detail of the principal SOF को सेंड करना है, वो आपके स्कूल में रजिस्ट्रेशन फॉर्म सेंड करेंगे और फिर आप उसको भर सकते हो, ठीक है। रही बात who all are eligible to sit for the olympiad, third से टेंथ क्लास के स्टूडेंट एलिजिबल हैं इसको भरने के लिए, ठीक है। There is no other eligibility criteria, कोई मिनिमम मार्क्स का क्राइटेरिया नहीं है, ठीक है, मतलब इस एग्जाम में बैठने का। Student benefits by taking olympiad paper, आपको कैसे बेनिफिट होता है, आपको अपनी मार्क्स के बेसिस पे रैंकिंग पता चलती है, आपको स्टूडेंट परफॉर्मेंस रिपोर्ट कार्ड मिलता है, आप इंटरनेशनल लेवल पे, जोनल लेवल पे, स्कूल रैंकिंग के लेवल पे आप अवार्ड किए जाते हो, जहाँ पे एनुअली प्राइस अनाउंस किया जाता है। जो इंटरनेशनल टॉपर होते हैं उनको अवार्ड किया जाता है at the grand prize distribution ceremony which is held in Delhi. And जो जोनल विनर, स्कूल विनर के जो प्राइजेस होते हैं वो उनके स्कूल में सेंड किए जाते हैं, ठीक है। सो आपको बहुत कुछ मिलता है, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलता है ऐसे काइंड के पेपर्स को देने में, कंपटीशन के पेपर को देने में। क्लियर स्टूडेंट? सो अगर एग्जाम के बाकी जो डिटेल्स है, ऑल द रिलेवेंट इंफॉर्मेशन जब आप रजिस्टर करते हो तो आपके स्कूल को SOF सेंड करता है, प्रॉस्पेक्टस, रजिस्ट्रेशन फॉर्म, पोस्टर, ये सारे कुछ आपके जो डिटेल्स होती है एग्जाम के पहले भेजी जाती है। बाकी ये साइट है जिससे आप और भी डिटेल देख सकते हो, ठीक है।
So lastly thank you so much. Channel को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप लगातार इसमें बने रहिए, बिकॉज इसके मीडियम से आपको डिफरेंट काइंड के जो olympiads पेपर होते हैं, जो कंपटीशन के पेपर होते हैं, जिनको स्टूडेंट बाकी उनके पेरेंट बहुत लोग अनअवेयर होते हैं कि हम अपने स्कूल के एग्जाम्स के जरिए, मीन्स स्कूल के एग्जाम के जरिए और उसके अलावा और कौन-कौन से पेपर दे सकते हैं, जिससे आपको कोई एक छोटा बेनिफिट नहीं बल्कि आपको बहुत लॉन्ग टर्म बेनिफिट होता है। बस आपको इसके लिए अवेयर रहना है, ध्यान से वीडियो को सुनना है और अपने फॉर्म जरूर भरना है, ठीक है। So lastly thank you student, thank you so much.